My precious children of God, I greet each one of you in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. परमेश्वर की बहुमुल्य संतानों, उधार करता प्रभुईश्यु मसी के नाम में सबको अभिवादन. Today, we are going to meditate Psalm 27, verse 1. आज हम मनन कर रहे हैं भजन 27 एक पर. It says, The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. ये कहता है, यहवा परमेश्वर मेरी जोती और मेरा उधार है. मैं किस से डरूँ, यहवा मेरे जीवन का दृड़गर ठहरा है. मेरे दोस्तों, शायद आप जीवन के अंकार में से जा रही हैं. शायद आपकी नोकरी चली गई हो. या आपके बच्चे. या आपके प्रियर्जन. आप कह रहे होंगे, मैं तो अंकार में हूँ. मुझे कोई भी खुश नहीं कर सकता. मेरे दोस्तों, प्रभु की ओर देखो. भजन सहिता 18-28 अगर हम पड़ेंगे, परमेश्वर मेरे अंध्यारे को उज्याला कर देता है. आपके अंकार में परमेश्वर की उपस्ति होगी. प्रभु की ओर देखें. यही इसी बात पर मैं बार-बार जोर दे रही हूँ. और कोई तरीका नहीं. वही जगत की जोती है. हाँ, प्रभु ही जगत की जोती है. जितना जादा आप उसकी ओर देखेंगे, उतनी जोती आप राप्त करते जाएंगे. इसलिए प्रभु की ओर देखते रही है और उससे बात करते रही है. यही प्रातना का जीवन है. जब तक की प्रातना का जीवन ना हो, आप प्रभु से कोई आशिश नहीं पा सकते. भजन 23 चार यह कहता है, चाहे मैं घोर अंदकार की तराई में से होकर चलूं, तो अभी आने से ना डरूंगा. क्योंकि जब आप प्रभु की ओर देखते हैं, तो प्रभु पिता के समान आकर आपको तसली देता है. जब हमने अपनी बेटी एंजल को खोया, तो तब हमने यही किया. परिवार के रूप में हम सब एक साथ हाए और हमने प्रभु की ओर देखा. परमेश्वर ने आकर अपनी उपस्तिती से हमें भर दिया. उसने हमें नया जीवन दिया. हम यह सेवकाई कर पाए. आप भी अभी इसे पास सकते हैं. वो आपके सारी जरूरत पूरी करेगा. सारे अंदकार को बदल देगा. आप उसकी उपस्तिती का आनन्द उठाएंगे. हमारा परमेश्वर कितना भामूल्य है. तो हमें किस से डरना है? वो आपका सारा डर दूर कर देगा. सारा अंदकार अभी दूर हो जाएगा. विश्वास करेंगे तो प्रभु की महिमा देखेंगे. प्रभु आपको अभी शांती और आनन्द देगा. आए प्रात्ना करें. हमारे स्वर्गी पिता. जो पुकार रहे हैं उनके दिल की पीडा को तु जानता है. ये तेरी संतान है. प्रभु इने तसली दे इने नया जीवन दे. जो भी ये खोचुके हैं तो इने जानता है दुगने रूप में तो इनकी जरूरते पुरी कर. प्रभु इने शांती दे. ऐसी शांती जो समझ से परे है. हर एक समझ से अको दूर कर. प्रभु इने अपनी भलाई और दया से तू भर दे. इन जीसस ने में प्रे इशु के नामे मांगते हैं. आमेन. आमेन.